नमस्कार साथियों, आज हम बहेड़ा के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। क्या होता है, इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हैं। इसका जो परिचय है, ये साइटोटॉक्सिसिटी सेलुलर डाइंग को सक्रिय करता है। उन कोशिकाओं में गैलिक एसिड बहेड़ा में स्थित एक प्रमुख पॉलीफेनॉल प्राथमिक साइटोटॉक्सिसिटी तत्व है। बहेड़ा एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी है जो कई स्वास्थ्य लाभ प्रदान करती है। इसमें रोगाणुरोधी, एंटीऑक्सीडेंट और प्रतिरक्षा वैज्ञानिक गुण होते हैं। बहेड़ा के कुछ लाभों में शामिल है। यह बहेड़ा भूख, प्यास, सूजन और पेट फूलने की समस्या को प्रबंधित प्रबंधन करके उसको मदद करने में सहायता प्रदान करता है। इसकी यह इसकी उष्मा गर्म शक्ति के कारण बहेड़ा पाचक अग्नि पाचन अग्नि को बढ़ाता है, जो भोजन को आसानी से पचाने में मदद करता है। यह अपनी रेचक प्रकृति के कारण कब्ज को प्रतिबंधित करने में भी मदद करता है। बहेड़ा के औषधीय गुण। ये प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देता है, कब्ज को दूर करता है, पाचन तंत्र को मजबूत करता है, भूख बढ़ाता है, पित्त दोष और सिर दर्द को दूर करता है। बहेड़ा में त्रिदोष जैसे वात, पित्त और कफ को संतुलित करने में सहायक गुण होते हैं। बहेड़ा को गर्म तासीर का माना जाता है, इसलिए पेट की गर्मी बढ़ा सकता है। बहेड़ा का औषधीय गुण है नंबर एक, दस्त की समस्या। पेट से जुड़ी आम समस्याओं में एक दस्त की समस्या है। दस्त होने पर मल सामान्य से बिल्कुल पतला यानी पानी की तरह हो जाता है और मरीज बार बार जरूरत महसूस करता है। नंबर दो, टाइफाइड। इसकी इस अवस्था में टाइफाइड एक ऐसी गंभीर बीमारी है जिसमें दस्त और बुखार आने की समस्या हो जाती है। यह बीमारी साल्मोनेला नामक बैक्टीरिया की वजह से होती है। वहीं बहेड़ा का उपयोग इस बीमारी में फायदेमंद होता है। एक रिसर्च के मुताबिक टाइफाइड बुखार से बचाव और उपचार के लिए हर्बल उपचार बहेड़ा का उपयोग किया जा रहा है।
मलेरिया के प्रभाव को कम करने में मलेरिया के प्रभाव को कम करने और इसके कारण आने वाले बुखार की स्थिति में बहेड़ा फल काफ़ी हद तक फायदेमंद हो सकता है। इस विषय पर त्रिफला यानी हरड़, आंवला और बहेड़ा पर हुए रिसर्च में पाया गया कि इन तीनों में मौजूद फाइटोकेमिकल में एंटी मलेरिया प्रभाव पाया जाता है। यह प्रभाव मलेरिया की समस्या को कुछ हद तक कम करने में लाभदायक हो सकता है। मधुमेह को नियंत्रित करता है। रक्त में मौजूद ग्लूकोज का स्तर बढ़ने पर तो मधुमेह की समस्या हो सकती है। ऐसे में बहेड़ा का उपयोग इस समस्या को नियंत्रित करने में लाभदायक होता है। चूहों पर रिसर्च के अनुसार बहेड़ा के अर्क का उपयोग न सिर्फ मधुमेह को नियंत्रित करने में मदद कर सकता है, हृदय को स्वस्थ रखता है। बहेड़ा के फायदे में हृदय की बीमारी के जोखिम को कम करने में भी शामिल है। दरअसल इसमें कार्डियो प्रोटेक्टिव गुण हृदय रोग के जोखिम को कम करने में, जिस कारण यह हृदय को स्वस्थ रखने में सहायक माना जा सकता है। यह लिपिड फैट हानिकारक कोलेस्ट्रॉल को कम, एल डी एल कम करने में सहायक हो सकता है। पेट की समस्या में पेट में अल्सर और गैस की समस्या पाचन तंत्र को बिगाड़ सकती है। वहीं बहेड़ा का औषधीय उपयोग पेट से जुड़ी समस्याओं से निजात पाने के लिए किया जाता है। दरअसल बहेड़ा में एंटी अल्सरोजेनिक और गैस्ट्रोप्रोटेक्टिव गुण पाए जाते हैं। और बहेड़ा का उपयोग कैसे करना है, इसका प्रयोग हम यहाँ बता रहे हैं। बहेड़ा का उपयोग और मात्रा के बारे में जानकारी यह है कि खांसी की समस्या में बहेड़ा चूर्ण की दस ग्राम की मात्रा में शहद के साथ भोजन के बाद लेने से खांसी और दमा में आराम मिलता है। इसका उपयोग त्रिफला में मिलाने से के लिए जाता है। मुंह के छाले दस ग्राम बहेड़ा का चूर्ण में एक कप पानी एक कप पानी मिलाकर गरारे करने से फायदा हो सकता है। फलों के छिलके को बारीक पीसकर खून बहने वाले स्थान पर लगाने से यह घाव में रक्त प्रवाह तुरंत रोकने में मदद करता है। इसके बीज से बना तेल सफ़ेद बालों की समस्या में फायदेमंद हो सकता है। पेशाब की पथरी पर बहेड़ा पाउडर की पाँच ग्राम मात्रा मूली के रस में मिलाकर पीने से पेशाब के दोष और पथरी दूर हो सकती है।
जहाँ एक और बहेड़ा के फायदे भी हैं, वहीं इसके नुकसान भी हैं। इसकी अधिक मात्रा का यदि कोई सेवन करता है और बहेड़ा के अर्क का मौखिक उपयोग पुरुषों में प्रजनन क्षमता को प्रभावित करता है। गर्भवती महिलाओं और स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसका सेवन कराना हानिकारक माना गया है। त्रिफला के रूप में इसका गलत तरीके से उपयोग करने से सिर दर्द, चकत्ते, मतली, गैस्ट्रिक समस्या जैसे पेट के फूलने और दस्त और निर्जलीकरण की परेशानी हो सकती है। तो आप इसका ध्यान रखें, अपने डॉक्टर से, आयुर्वेदाचार्य से संपर्क करके ही इसका उपयोग अवश्य करें और सावधानी अवश्य बरतें। बहेड़ा के नुकसान। इसके सेवन से रक्त को पतला करने वाली दवाएं लेने वाले लोगों और दस्त की स्थिति वाले के लिए नुकसानदायक हो सकते हैं। गलत तरीके से सेवन करने पर त्रिफला आंतों में बलगम के खंडन का कारण बनता है। लंबे समय तक इसके उपयोग से आंत के प्राकृतिक बैक्टीरिया इंटेस्टाइनल इंटेस्टाइनल फ्लोरा सूख सकते हैं। कुछ स्थितियों में दवाओं के असर को भी कम कर सकता है। तो आप ध्यान रखें, इसका सेवन किसी आयुर्वेदाचार्य या डॉक्टर के परामर्श व सलाह के अनुसार ही करें, अन्यथा सही प्रकार के सेवन न करने से या मात्रा अधिक होने से हानि भी हो सकती है। इसका सेवन यदि कभी करना है किसी डॉक्टर के परामर्श के अनुसार ही करें, अन्यथा आपको बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो हमने नुकसान बता दिए और आपको इसके फायदे, उपयोग करने का तरीका बताया, इसके क्या क्या फायदे हैं उसके बारे में हमने जानकारी दी। मधुमेह के लिए, मलेरिया के लिए, टाइफाइड के लिए, दस्त के लिए इसके औषधि गुण शॉर्ट में भी बताए हमने, इसका परिचय बताया।
तो आपने बहेड़ा के बारे में जानकारी थोड़ी बहुत प्राप्त की। अधिक जानकारी के लिए आप <clears throat> किसी पुस्तक या इंटरनेट पर जाकर खोज सकते हैं। और इसका उपयोग आयुर्वेद की दृष्टि से तो होता आ रहा है, परंतु आप इसका उपयोग अनजाने में ना करें, किसी आयुर्वेदाचार्य या डॉक्टर के सलाह अनुसार ही करें। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो लाइक करें, कमेंट करें, ताकि आने वाली वीडियो आपको प्राप्त हो सके और इसी तरह की जानकारी आपको मिलती रहे। तो आप इसका उपयोग करके देख सकते हैं कि इसके क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान। आपको हम ऐसी ही वीडियो बनाते रहेंगे, आयुर्वेद योग आयुर्वेद की वीडियो आपको प्राप्त होती रहेंगी। धन्यवाद दोस्तों।